कई साल पहले इस धर्ती पर बहुत दूर सिंड्रेला नाम की एक सुन्दर लड़की रहती थी सिंड्रेला की मा को गुजरे बहुत साल हो गए थे उसके पिता ने ही उसे पाल पोस कर बढ़ा किया था जब सिंड्रेला की पिता ने दूसरी शादी की तब उसके जीवन में बहुत बदलाव आया उसकी पिता की नई पत्नी और उनकी दो बेटिया सौतेले पिता के घर रहने आए पहली बार जब वे मिले तब से सौतेली मा को सिंड्रेला एक आख ना भाती थी वो और उनकी बेटियां सिंड्रेला के सौन्दरिय और दयालू दिल से बहुत इर्शा करते थे सिंड्रेला की बहन सिंड्रेला जितनी खूबसुरत नहीं थी इतना ही नहीं वो दोनों कठोर और बिगड़ी हुई भी थी एक दिन किसी काम के कारण सिंड्रेला के पिता को लंबी यात्रा पर जाना बढ़ा और यहीं वो समय था जब सिंड्रेला की सौतेली मा और बहनों ने उसके जीवन को नर्क बना दिया जब सिंड्रेला अपने बगीचे में अपने प्यारे पंचियों के साथ बाते कर रही थी तब उसकी सौतेली मा उसके पास आई आज के बाद तुम इस अटारी में रहोगी सिंड्रेला को पता नहीं था इस पर क्या बोले असाहय रूप से जैसा उसे कहा गया उसने किया उसने अपनी चीज़े उठाई और अटारी में चली गई उस दिन के बाद से सिंड्रेला घर के सारे काम खुद ही कर लिया करती थी वो बहुत ठक जाती लेकिन ना उसकी सौतेली मा या उसकी सौतेली बहनों को उसकी दयाई फर्श को दोबारा ठीक से साफ करो क्या तुम्हे धूल नहीं दिखाई दिती तुमने अभी तक कपड़े नहीं धोये मेरे पास पहणने के लिए कुछ नहीं सिंड्रेला के पास चूहें और खिड़की पर आकर बैटने वाले पंचियों के अलावा कोई दोस नहीं था सर्दी से बचने के लिए रात के समय सिंड्रेला नीचे चिमने के पास जाकर सेख लेते लेते वही पर सोचाती है ऐसे ही दिन गुजरते गए एक दिन शहर में राचे द्वारा एक खोशना की गई राजकुमार द्वारा महल में एक पार्टी का आयोजन किया गया है शादी के लिए पातर सभी लड़कियों को इस पार्टी में आमंत्रित किया जाता है जैसे ही सौतेली बहनों ने ये बात सुनी वो भागते हुए घर गई और अपने मा को बताया पार्टी में आप दोनों ही सबसे सुन्दर होगी राजकुमार ने आप दोनों में से एक को ही चुनना चाहिए इस तरह हम सभी महल में रह पाएंगे हैं न मा? हमें तुम दोनों के लिए गाउन और जूते खरीदे होंगे चलो खरीदारी करने जाते हैं सौतेली मा और बहने बाहर चली गई वहाँ खड़ी होकर ये बाते सुनने वाली सिंडरिला उदास हो गई कई दीन तैयारिया चल रही थी सौतेली बहनों के गाउन सिलकर आ गए थे हर दिन वो दोनों दरपण के सामने खड़ी रहती और खुद को बताती हम ही पाटी में सबसे सुन्दर लड़किया होंगी आखिर वो दिन आ ही गया सौतेली बहने आज जल्दी उठके थी उन्होंने सिंड्रेला को बुलाया सिंड्रेला सिंड्रेला जल्दी यहाओ कहा हो तुम जल्दी से हमारे स्लाग के तैयारी करो पूरे दिन सिंड्रेला ने बहनों को तैयार होने में मदद की आख जरा धीरे धीरे ब्रेश करो सारे बाल निकाल दो की क्या शाम तक तुनों पार्टी के लिए तयार हो गई तुम दोनों सुन्दर दिख रही हो पहत सिंदर सिंद्रेला ने सारी हिम्मट जुटाई और सौते लिमा से पूछा क्या मैं भी पार्टी में आ सकती हूँ? कौन तुम? हाँ, उन्होंने सारे युवा लड़कियों को बुलाया है क्या पार्टी के लिए ये तुम्हारी पोशाक है? राजकुबार को अपने लिए पत्नी चाहिए डौकराने नहीं चलो लड़कियों, पार्टी के लिए तेर हो रही है और तुम याद रखना, सोने से पहले सारे काम हो जाने चाहिए सौतेली मा और बहने पार्टी के लिए निकल गई और घर पर अकेली सिंड्रेला रोने लगी मैं पार्टी में क्यों नहीं जा सकती? अगर आज मेरे माता पिता यहां होते तो ये सब नहीं होता उसी समय एक उज्वल प्रकाश दिखाई दिया पहले सिंड्रेला समझ नहीं पाई कि वो क्या था वो प्रकाश को एक टट देखी जा रही थी और अचानक प्रकाश के बीचों बीच एक खूप सुरत परी दिखाई दी मेरी प्यारी सिंड्रेला रो मत तुम भी मेहल में पार्टी में जाओगी सिंड्रेला को उसकी आखो पर विश्वास नहीं हुआ उसने हडबड़ा कर पूछा क्या मैं जा सकती हूँ मेरी हालत तो देखो चिंता मत करो मैं हूना तुम्हारी मदद के लिए मुझे एक कद्दू और साथ चूहे ला कर दो सिंड्रेला को समझ नहीं आ रहा था कि उन्हें ये चीजे क्यों चाहिए पर उसने वहीं किया जो से कहा गया पहले वो रसोई घर में गई और बड़ा सा कद्दू ले आई फिर वो अटारी में गई और अपने चूहे दोस्तों कर लेकर फिर से नीचे आई परी ने अपनी जादूई छड़ी से कद्दू को एक सुन्दर बग्गी में बदल दिया फिर वो चूहो की तरफ मुड़ी उनमें से एक ट्राइवर बन गया और बाकी छे सुन्दर सफेद घोड़ों में बदल गए आश्चर ये चकित सिंड्रेला बग्गी और घोड़ों को देख रही थी तभी परी उसकी तरफ मुड़ी जब उसने अपनी जादूई छड़ी से सिंड्रेला को छुआ उसकी पुरानी ड्रे से खुबसुरत पार्टी काउन में बदल गई और उसके पैरों की चपल सुन्दर काच की जूते में बदल गए मैं राज कुमारी की तरह दिख रही हूं अब पार्टी में जाने का समय हो गया है पर भूलना मत जैसे ही घड़ी में बारा बचते हैं तुम घर चली आना क्यूंकि उसके बार तुम पहले जैसी हो जाओगी सिंड्रेलानी परी को बहुत ध्यान से सुना फिर वो बग्गी में बैठी और महल की और चल पड़ी उसकी खूब सुरत बख्की महल के सामने जाकर रुख गई जब सिंड्रेलाने भव्य दर्वाजों से महल में प्रवेश किया सबकी आखें उसे ही देख रही थी वो बहुत सुन्दर और खांदानी लग रही थी उसकी सौतेली मा और सौतेली बहने भी इस सुन्दर महला को देखती रहे गई थी वे उसे पहचाम भी नहीं पाई थी अचानक सिडियों पर राजकुमार दिखाई दिया सिंड्रेला सच में पार्टी में उपस्थित सभी लड़कियों में सुन्दर लग रही थी राजकुमार को पहले ही नजर में इस खूबसुरत लड़कि से प्यार हो गया सभी उसे उच्शुकता से देख रहे थे वो धीरे धीरे आगे की तरफ बढ़ता गया सौतेली बहने बहुत खुश हो गई कि राजकुमार उन्हीं की तरफ आ रहा है आओ वो मेरे पास आ रहा है नहीं वो मेरे पास आ रहा है पर राजकुमार आगे बढ़ा और सिंट्रेला के सामने जाकर रुख गया हे सुन्दर योती क्या तुम मेरे साथ नृत्य करना पसंद करोगी सिंट्रेला ने विनमरता से हां कहा राजकुमार और सिंट्रेला ने उच्छुकता से देख रहे आमंत्रितों के बीच नृत्य करना शुरू किया सिंट्रेला संकीत और नृत्य से इतनी प्रभावित हो गई उसे लगा मानो महल में वो और राजकुमार है बस दोनों भी सिंट्रेला को पता ही नहीं चला कि कितना वक्त गुजर गया है अचानक उसकी देजर खड़ी पर पड़ी आधी राथ हो चुकी थी उसी समय सिंट्रेला को परी की चेतामी आदा गई जैसे ही घड़ी में बारा बचते हैं तुम घर चलिया ना क्योंकि उसके बाद तुम पहले जैसी हो जाओगी हड़ बढ़ा कर उसने राजकुमार को वही छोड़ा और वो भागने लगे जब वो महल की सीड़िया उतर रही थी उसका एक जूता वही छोड़ गया और उसके पास उसे लेने का समय भी नहीं था जैसे ही वो बाहर पहुची घड़ी में बारा बच चुके थे और फिर से सब कुछ वैसा हो गया जैसे पहले था जब राजकुमार उसके पीछे भागा उसे वो जूता सिड़ियों पर मिला पता करो ये जूता किसका है फिर चाहे इसके लिए राज्य के सारे लड़कियों को आपको मिलना पड़े उसे ठोन कर लाओ सिंड्रेला हाफ्ती हुई घर पहुँची और सीधे अठारी पर गई वो राजकुमार के साथ बिताय समय को सोचने लगी उसे पता था कि उसके पास कोई मौका नहीं था पर फिर भी उसे राजकुमार से प्यार हो गया राजकुमार के लिए उस लड़की को खोजना असंभव था और अगर वो खोज भी लेता तो पहचान नहीं पाता राजकुमार के आदमी राज्य के घर घर जाकर उस जूते के मालकिन को खोजने लगे पर जूता किसी भी लड़की के पैर में फिट नहीं हुआ अंत में राजकुमार के आदमी सिंड्रेला के घर पहुँचे सिंड्रेला राजकुमार के गाड़ी को घर के सामने देख कर बहुत खुश हो गई जैसे ही सिंड्रेला कमरे के बाहर जाने लगी उसकी सौतली मा दर्वाजे पर दिखाई दी तु कहा चल दी, तुम भी जुता पहने की कोशिश करना चाहती हो व्यंकात्मक हसी के साथ सौतली मा ने अटारी का दर्वाजा बन कर दिया नहीं, क्रिपा करके दर्वाजा खोलो, क्रिपा करके प्लीज किसे नहीं तैनी ये बात है, राज कुमार और तुम में क्या समानता होगी भला आदमी ने पहले पतली बेहन को जूता पहनाया, पर वो उसके पैर के लिए बहुत छोटा था देखो मेरे पैर में किते अच्छी तरह से बेट गया फिर मोटी बेहन ने कोशिश की, पर जूता उसके पैर में चाही नहीं रहा था शायद हमने दुसरे पैर में कोशिश की होती उन्होंने कोशिश तो बहुत की, पर नाकाम रहे सिंड्रला ने खिड़की की तरफ दौडने की आखरी कोशिश की पर खिड़की बहुत उपर थी, वो रोने लगी उसे रोता देख, उसके चुहे दोस्त उसके पास आये मेरी सौतेली मा ने मुझे बन कर रखा है, चाह भी उसी की पास होगी चुहा दर्वाजे की नीचे से फिसल कर पाहर आया सौतेली मा दर्वाजे पर राजकुमार के आदमियों के साथ खड़ी थी आप कल क्यों नहीं आते, आज वो बहुत ठकी हुई है और पेरों में सूजन है चुहे ने सौतेली मा के स्कर्ट पर कूद कर चावी निकाली और उपर की और दोड़ा उसने चावी दर्वाजे की नीचे से अंदर सरकाई चावी देखकर सिंड्रिला बहुत खुश हुई दर्वाजा खोल कर वो जल्दी से नीचे की तरफ भागी अरे तुम बाहर के से निकलाई क्रुपया रुकिये चाहिए मत मुझे भी जूता पहनना है सौतली मा और बहने ये सुनकर जोर से हसने लगी शान्त हो जाओ ये राजकुमार का हुक्म है कि राज्यकी सारी लड़कियों ने कोशिश करनी चाहिए जब सिंड्रेला ने जूता पहना सब को आश्चर ये हुआ क्योंकि जूता उसके पैर में अच्छे से फिट हुआ सुन्दर यूती क्या ये बूट तुम्हारा है सिंड्रेला ने गर्दन हिलाकर हामी भरी क्रिपया हमारे साथ महल चले सिंड्रिला उनकी साथ महल में गई उन्होंने उसे राजकुमार के सामने पेश किया जैसे ही राजकुमार ने सिंड्रिला की आखों में देखा वो जान गया कि उस रात उसने उसी की साथ रुत्य किया था उसने सिंड्रिला का हाथ थामा खुशी के आसु भरे आखों से उसने राज कुमार का प्रस्तावस विकार किया उन्होंने शादी की और खुशी से जीवन बिताने लगे हुशी के अबड़ बिताने घह के समय आसे बाज का उला कि काम